हेलो नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं राज राणा और आप सब हैं मेरे सुपर स्टूडेंट। आज मैं आपको 30 क्वेश्चन कराऊंगा और 30 क्वेश्चन ये होंगे केवल और केवल 30 मिनट में। तो आइए, जो पूरे हमने एक हफ्ते पूरा पढ़ा, हमने क्या जाना, क्या सीखा, उनके बारे में आज मैं क्लास लेके आया हूं। अगर आप इस क्लास को पहली बार देख रहे हैं और मुझसे अगर पहली बार जुड़े हैं तो आप S S T with Raj Rana Telegram पर मुझे ज्वाइन जरूर कर लें, जहां पर इन प्रश्नों की आपको पीडीएफ जरूर मिलेगी। तो चलिए बिना समय को गवाए हम इस पीडीएफ यानी इन प्रश्नों की श्रृंखला को प्रारंभ करते हैं। तो चलो सबसे पहला प्रश्न देख लेते हैं और इसको सुपर हाई स्पीड से हम करेंगे, है ना। तो चलिए पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न आपको शनिवार और इतवार को मैं इसी प्रकार से एक ज्यादा से ज्यादा प्रश्न आपको करवाया करूंगा। पहली बार मैं तीस प्रश्न करा रहा हूं। हर बार जो सैटरडे और संडे की क्लास हुआ करेंगी उसमें मैं आपको लगभग लगभग सौ प्रश्न एक तेज स्पीड के साथ करवाऊंगा, जिससे कि आपका पूरे के पूरे जो आपने हफ्ते में पढ़ा है उसका पूरा के पूरा रिवीजन हो पाए, है ना। और कुछ नई भी चीज मिलेंगी यहाँ पर, चलिए देख लेते हैं और देखते हैं आपके कितने आंसर सही होते हैं। देखो, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस दो हज़ार तेईस की थीम क्या थी? ऑप्शन है आप लोगों के सामने ये कि integrated approach and S N T for sustainable future, global science for global wellbeing, future of S I T, impact of the education, skill and the work and the women in science. तो राइट आंसर क्या होगा इसका? जल्दी जल्दी आंसर बताओ। राइट आंसर है global science for the global wellbeing. प्रश्न नंबर दो, सरकार ने किस दिन को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाया है? ये हाल ही में प्रश्न है, यानी करंट अफेयर्स है ये दो हज़ार तेईस की, तो आपको इसके बारे में निश्चित रूप से पता होना चाहिए। चलिए बताइए, भारत सरकार ने किस दिन को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तेईस अगस्त को, बीस अगस्त को, दो अक्टूबर को और चौदह नवंबर। चंद्रयान आपको याद होगा ना आज भी। चलिए तो आंसर यहाँ पे दिखा देते हैं आपको, तेईस अगस्त is right answer. तेईस अगस्त राइट आंसर है। इस समय पर भी सितंबर चल रहा है तो ज्यादा समय नहीं हुआ है, ज्यादा पुरानी करंट ये नहीं है, ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर तीस है कि तीन है कि लियोनेल मेसी ने अब तक कितने बैलन डी ओ पुरस्कार जीते हैं? तो मेसी का नाम आपने सुना होगा, ये गजब का फुटबॉलर है और इसने अब तक सात पुरस्कारों को जीता है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है कि नासा के किस टेलीस्कोप की जगह जेम्स वेब टेलीस्कोप ने ली है? ठीक है, किस टेलीस्कोप को हटाकर अब जेम्स वेब टेलीस्कोप को अब यूज में लाया जा रहा है, तो बताइए। ठीक है, W F I R S T W first telescope, Nancy Grace Roman space telescope और हब्बल टेलीस्कोप और पार्कर स्पेस टेलीस्कोप। तो याद रखना हब्बल टेलीस्कोप, ठीक है, इसको हटाया जा रहा है और इसकी जगह अब जेम्स वेब टेलीस्कोप ले लेगा। अब यहाँ पर नासा जो अंतरिक्ष के बारे में बहुत सारी चीजें आपको बताता है ना, वो इन्हीं टेलीस्कोप के माध्यम से ही आपको बताता है।
क्वेश्चन नंबर पांचवा ये है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना की तेरहवीं किस्त कहां से प्राप्त हुई? तो ये तो आपको पता होना चाहिए ना, ये आपको पता होना चाहिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना, किसान सम्मान योजना के अंतर्गत किसानों को पैसा मिलता है, आपको पता है। तो प्रधानमंत्री भी किसान है, तो किसानों के रूप में, ठीक है, उनको तेरहवीं किस्त कहाँ से मिली है? ठीक है, कलबुर्गी से, विजयवाड़ा से, पलक्कम से या बेलगावी से। तो राइट आंसर है इसका बेलगावी इज राइट आंसर, है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोगों के लिए यह है कि महिला क्रिकेट में किस देश ने फरवरी जो दो हज़ार तेईस में छठी बार आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप ट्रॉफी जीती है? ठीक है, आंसर बताओ। पाकिस्तान, श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया, बांग्लादेश। ठीक है, संभवतः ये लड़ाई भारत के साथ हुई थी और लड़ाई में कौन जीता था इसमें? Australia. Australia is right answer. Question number सात है कि 27 फरवरी 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कमल के आकार के टर्मिनल टर्मिनल वाले किस हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? तो आपको इसका आंसर बताना, बरेली हवाई अड्डा, सारण हवाई अड्डा, ठीक है, शिवमोगा हवाई अड्डा और इसके बाद धुबरी हवाई अड्डा। क्या होगा राइट आंसर? चलिए इसका बताओ। तो इसका राइट आंसर क्या है? शिव मोगा हवाई अड्डा is right answer. Question number आठ है, कर्नाटक सरकार यानी कर्नाटक सरकार और कर्नाटक में तटीय पर्यटन को बढ़ावा देना चाहिए। अब बढ़ावा देने के लिए किस जिले के बेमटूर में डॉकेज की पेशकश करने वाली देश की पहली मरीन या नाव बेसिन का निर्माण करेगी? आंसर बताओ। मंड्या, हसन, उडुपी या कडागू। तो राइट आंसर है इसमें Udupi. Udupi is right answer. Question number ये हमारे आठ हो गए। इस तरह से तीस प्रश्न कराने हैं मुझे। क्वेश्चन नंबर नौ है, आप इसका आंसर बताइए कि अंकित मुलिया अंकित गुलिया ने इब्राहिम मुस्तफा रैंकिंग श्रृंखला 2023 में कांस्य पदक जीता, उन्होंने किस खेल में यह पदक जीता? किसमें जीता बताओ? बैडमिंटन, कुश्ती, स्कॉच या टेबल टेनिस? वो राइट आंसर अरे राइट आंसर क्या है? कुश्ती इज राइट आंसर, है ना? हो गया ना। अगला प्रश्न, चिकित्सा के क्षेत्र में, ठीक है, पद्म विभूषण से किसे सम्मानित किया गया है जनवरी तेईस? आपके साथ ऑप्शन है श्री एस एस कृष्णा ने, श्री निवास वर्धन ने, या इसके बाद दिलीप महालनोबिस ने, या श्री मुलायम सिंह यादव ने। तो चिकित्सा, ठीक है, तो मुलायम सिंह यादव तो होंगे नहीं, तो इन्हीं तीनों में से कोई होगा। तो तीसरे आंसर याद रखना श्री दिलीप महालनोबिस याद रखना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आप लोगों के लिए है, चेन्नई सुपर किंग ने आईपीएल 2023 जीता है, तो ये आईपीएल इसका कौन सा नंबर का खिताब था? कितने आईपीएल अब तक चेन्नई सुपर किंग जीत चुकी? ठीक है, आपको वो ऐतिहासिक मैच याद होगा जिसमें रविंद्र जडेजा ने लास्ट में ये मैच जिताया था। राइट आंसर क्या? पांचवा जीता है आईपीएल पांच, यानी पांच खिताब अपने नाम कर चुके। सोचिए।
मई 2023 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नवनिर्मित संसद भवन का उद्घाटन किया तो उन्होंने लोकसभा अध्यक्ष की सीट के पास क्या स्थापित किया? महात्मा गांधी की प्रतिमा, संविधान की तस्वीर या सिंगोल या इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता होगा ना, इसका राइट आंसर तो पता होगा, बहुत दिनों तक न्यूज पे चला है सिंगोल, ये चोल साम्राज्य से लिया गया है, है ना। और इसके बारे में आपने कहानियां भी पढ़ी होंगी, जवाहरलाल नेहरू ने सबसे पहले इसको रखा था, तो वही परंपरा हम निभा रहे हैं। ये बहुत सारी कहानियां आपने सुनी होंगी और साथ साथ आपने ये भी सुना होगा इसी समय कि संसद, नई संसद भवन का उद्घाटन हो गया है, पुराने संसद को छोड़कर सब लोग नई संसद में बैठ रहे हैं, है ना। क्वेश्चन नंबर बारह, मई 2023 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नवनिर्मित संसद भवन का उद्घाटन किया तो उन्होंने लोकसभा, अच्छा ये तो आंसर हो ही गया, उस परमाणु रिएक्टर का क्या नाम है जो भारत का पहला स्वदेशी परमाणु रिएक्टर बन गया है? ठीक है, कैगा है, ठीक है, के ए पी एस है, आर ए पी एस है, इसके अलावा जी एच ए वी पी है। तो याद रखना आंसर क्या है, ये है काकरापार परमाणु ऊर्जा परियोजना। इसके अंतर्गत अब हमने, ठीक है, स्वदेशी परमाणु रिएक्टर बना दिया। पहले हम अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया इनके ऊपर डिपेंड थे, अब हमने अपना बना लिया है। ये परमाणु भट्टी होती है, नाभिकीय विखंडन पर आधारित होती है, ठीक है। अब हम नाभिकीय ऊर्जा को ज्यादा से ज्यादा, अब तो एक तो पता है हम नाभिकीय ऊर्जा से तो अभी हमें बहुत कम ऊर्जा मिल रही है, लेकिन हम फास्ट ब्रीडर रिएक्टर भी बना रहे हैं कि जितने ईंधन का हम प्रयोग करेंगे उतना ईंधन हमें मिल भी जाएगा। और थोरियम आधारित हम परमाणु रिएक्टर भी बना रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पर थोरियम ज्यादा, यूरेनियम नहीं है। थोरियम तो आपको केरल में भरपूर मिल जाती है, वही है। आगे चलते हैं अगला प्रश्न कि मई 2023 में निम्नलिखित में से किस देश को अरब लीग में शामिल किया गया है? तो आंसर याद रखना इसमें Pakistan, Syria, Kuwait, Israel. Israel को तो करेंगे नहीं, ये तो आपको पता ही है, ठीक है। पाकिस्तान होगा नहीं, ठीक है, तो सीरिया इज राइट आंसर, ये आपको ध्यान रखना। मई 2023 में इसरो ने एक नया नेविगेशन उपग्रह लॉन्च किया। नेविगेशन उपग्रह होता है कि किसी भी जगह की आ, किसी जगह की स्थिति के बारे में पता लगा पता लगा दे नेविगेशन। जैसे बहुत सारी जगह नेविगेशन है, जैसे जीपीएस, जीपीएस अमेरिका का नेविगेशन है, ठीक है, याद रखना यूएसए का। इसके बाद ग्लोनास, ग्लोनास यूएसएसआर का या यूएस उसका रसिया का है। इसके बाद है ग्लो, इसके बाद गैलीलियो, गैलीलियो, गैलीलियो यूरोपीय यूनियन का है। और बोदऊ, बोदऊ कहाँ का है? ये चाइना का है। और गगन कहाँ का है? इंडिया का है। गगन और नाविक, तो भारत ने भी इस समय पर अपना एक नाविक सैटेलाइट उपग्रह लॉन्च कर दिया। अब हम पता भारत और भारत के आसपास के पंद्रह सौ किलोमीटर के क्षेत्र का गजब का चित्र ले सकते हैं और बता सकते हैं हर एक चीज की लोकेशन। तो इसमें कौन सा है? एनवीएस फर्स्ट, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब ये प्रश्न एक और है, ये है उधार ली गई विशेषता, हमने कौन सी चीज को कहाँ से लिया, कौन सुमेलित है, ठीक है नहीं। तो अमेरिका राष्ट्रपति का महाभियोग नहीं, दक्षिण अफ्रीका व्यापारिक स्वतंत्रता नहीं, ब्रिटिश संविधान विशेषता का रिट सही है, ठीक है। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस ये भी सही है। तो इसमें तीन और चार सही होंगे, देख लेना कहीं आंसर सही हो तो।
ठीक है नहीं? तो केवल तीन दे रखा है, चार नहीं दे रखा, लेकिन चार भी इसमें सही रहेगा, ध्यान रखना। भारत सरकार अधिनियम से आपातकालीन प्रावधान लिए गए और आपातकाल के दौरान मूल अधिकार कहाँ कैसे हटेंगे उनके बारे में हमने जर्मनी के संविधान से लिया है, ठीक है। तो ये आ, उसका आंसर थोड़ा सा गलत है। तो प्राग ऐतिहासिक काल के निम्नलिखित में से किस शहर में कपास उगाया जाता था? प्री हिस्टोरिकल, ठीक है। प्री हिस्टोरिकल ऐसा काल माना जाता है जिस समय स्क्रिप्ट का विकास नहीं हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है ना। चलिए अब देख लो, प्राग ऐतिहासिक काल के निम्नलिखित में से किस शहर में कपास उगाया जाता है? तो आंसर याद है मेहरगढ़, ठीक है। मेहरगढ़ पाकिस्तान में, ये आपको पता होगा, यहाँ पे बहुत सारी जगह के अवशेष मिले हैं, ठीक है। प्राग ऐतिहासिक यानी यहाँ पर जो ये प्राग ऐतिहासिक काल, इसका मतलब है ऐसा इतिहास काल जिस समय लिपि का विकास नहीं हुआ। जब लिपि का विकास हो गया था लेकिन उसको हम पढ़ नहीं पाए, उसको आद्य ऐतिहासिक काल कहते हैं, प्रोटो हिस्टोरिकल कहते हैं। और जिस लिपि को हम पढ़ भी चुके हैं, ठीक है, और उस समय विकास भी हो गया था, उसको हम ऐतिहासिक काल कहते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, निम्नलिखित में से कांग्रेस का कौन सा नेता कैबिनेट मिशन योजना के पूर्णतः पक्ष में था? कैबिनेट मिशन योजना उन्नीस सौ कब आई थी? उन्नीस सौ छियालीस में आई थी। तो कौन पक्ष में था? तो आंसर पता होना चाहिए, सरदार वल्लभ भाई पटेल। इस कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत ही हमारे यहाँ पर उन्नीस सौ छियालीस में संविधान सभा का निर्माण हुआ था और 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा पहली बार बैठ गई थी। तो संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत हुआ था। इसमें तीन लोग थे, sir Pethick Lawrence, A V Alexander और स्टीफन क्रिप्स, ये आपको याद होगा। और क्लाइमेट इटली ने इस मिशन को भेजा था कि अब हमें भारत को आजाद करना। उन्नीस नंबर प्रश्न है, अकबर द्वारा स्थापित तौहीद ए इलाही का प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा था? तौहीद ए इलाही, तौहीद ए इलाही हमें जो अकबर के द्वारा एक दीन इलाही नाम का एक धर्म शुरू किया गया जिसमें सभी धर्मों से अच्छी अच्छी चीजों को लिया गया। हालांकि धर्म को किसी ने स्वीकार नहीं किया, केवल बीरबल को छोड़कर, है ना। एक राष्ट्रीय धर्म की स्थापना करना जो मुसलमान हिंदू को स्वीकार हो, तो इसमें राइट आंसर क्या है? यही राइट आंसर होगा इसमें, एक राष्ट्रीय धर्म की स्थापना करना जो मुसलमान हिंदू दोनों ही इसको स्वीकार कर पाए। क्वेश्चन नंबर बीस, पुदुचेरी में विदेशी शक्ति के उदय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पुदुचेरी पर कब्जा करने वाली पहली यूरोपीय शक्ति फ्रांसीसी, बताइए। सत्रह सौ इकसठ में अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों से पांडिचेरी को छीन लिया था, तो इसमें राइट आंसर क्या होगा? केवल दो है, दो याद रखना यहाँ पर कि अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों से पुदुचेरी को छीन लिया था, ये ये सही है, है ना। आगे देखो क्वेश्चन नंबर इक्कीस, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार नौ, दो हज़ार सोलह, दो हज़ार तेरह। तो राइट आंसर क्या होगा इसमें? दो हज़ार तेरह में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम पारित किया गया था, है ना, संसद के द्वारा। ओके, आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। ये प्रश्न पता है एनालिसिस वाले नहीं है, बाकी तो आपको, आपको क्लास एनालिसिस वाली मिलती है। ये मैं आपको जनरली प्रश्न सुपर फास्ट तरीके से बता रहा हूँ, सुपर फास्ट क्लास है ये, है ना, ये है। तो संविधान सभा भारतीय संविधान द्वारा निम्नलिखित में किस विशेषता को ब्रिटेन की संविधान से लिया? अच्छा बताओ, ब्रिटेन की संविधान से हमने क्या क्या लिया? कानून का शासन, हाँ, कानून बनाने की प्रक्रिया, न्यायपालिका की स्वतंत्रता और संसदीय प्रणाली। तो राइट आंसर क्या? एक दो चार। क्या है यहाँ पर? एक दो चार, ये सब लिए। न्यायपालिका की स्वतंत्रता हमने कहाँ से ली है? यूएसए से ली है, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए।
भारत की काली मिट्टी आमतौर पर किस से समृद्ध है? यानी काली मिट्टी को ही लावा मिट्टी के नाम से जाना जाता है। ज्वालामुखी क्रियाओं से जो लावा मिलता है उसके जमने से बेसाल्ट मिलता है। बेसाल्ट की चट्टानों के टूटने, अपक्षय और अपरदन से काली मिट्टी का निर्माण होता है। और काली मिट्टी में एल्यूमिना, नाइट्रोजन, फास्फोरस जैव पदार्थ क्या होते हैं ये आप बताओ। एल्यूमिना ज्यादा होता है, ये आपको ध्यान रखना। और एक इस मिट्टी में कपास अच्छी होती है, इसलिए इसको कपासी मिट्टी कहते हैं। स्थानीय नाम इसका रेगुड़ है, ये भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए, है ना। इतना तो पता रखोगे ना, निश्चित रूप से पता हो रहेगा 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 आपको, मुझे भी पता है। ठीक है, अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पर। पंचायती समिति का गठन किस स्तर पर किया जाता है, ये प्रश्न है और इस प्रश्न का आपको आंसर बता। ठीक है, प्रश्न नंबर कौन सा हो गया है, 24। तो हमने कम समय में बहुत कुछ करा दिया। ठीक है, 30 क्वेश्चन इस प्रकार से मैं आपको लगातार कराता रहूंगा। ठीक है, ये आपको आ, मिल जाएंगे। ठीक है, पंचायती समिति का गठन किस स्तर पर किया गया? शहरी स्तर पर, खंड ब्लॉक स्तर पर, गांव स्तर पर या गांव के समूह के लिए? बताइए इसका आंसर। ठीक है, नहीं, पंचायती समिति का गठन तो याद रखो कि जो हमारे यहाँ पर पंचायत, यहाँ पे क्या पंचायत है ना, तो वैसे इसका राइट आंसर क्या है, खंड या ब्लॉक स्तर पर। ब्लॉक स्तर पर जैसे हमारे यहाँ पर तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा पंचायती व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया। संवैधानिक दर्जा देने का प्रयास राजीव गांधी ने भी किया, लेकिन उनकी बाद में आपको पता है कि मृत्यु हो गई थी, हत्या हो गई थी। और उसके बाद पीवी नरसिम्हा राव भारत के प्रधानमंत्री बने और उन्होंने अपने काल में आ, यही यानी पंचायती राज व्यवस्थाओं को संवैधानिक दर्जा देने की आ, कोशिश करी और तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा वो उसी इस इम्तिहान में पास भी हो गए। ठीक है, और 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को इस पर राष्ट्रपति ने सिग्नेचर कर दिया, तो 24 अप्रैल को हम पंचायती राज दिवस। और आपको पता है कि पंचायती राजों राज का जो विकास है वो एक साथ तो नहीं हुआ था, धीरे धीरे हुआ है। ठीक है, और आपको पता होगा सबसे पहले बलवंत राय मेहता कमेटी बनी थी, फिर अशोक मेहता कमेटी बनी थी, ठीक है, फिर उसके बाद जीवीपी कमेटी बनी थी, फिर उसके बाद सिंघवी कमेटी बनी थी, थुम्मन कमेटी बनी थी। ऐसी बहुत सारी कमेटी है जिन्होंने रिकमेंडेशन दी कि पंचायती राज व्यवस्था को, ठीक है, अब आप सुचारू रूप से इस प्रकार से लागू कर सकते हैं। तो पंचायतों को संविधान में लागू करने के लिए या संविधान का हिस्सा बनाने के लिए किसने कहा था, कभी ये प्रश्न आ जाए तो आपको सीधे आंसर पता होना चाहिए किसने कहा था। ये कहा था सिंघवी ने। सबसे पहले तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था होनी चाहिए, ये कहा था बलवंत राय मेहता ने। और तिहत्तरवें संविधान संशोधन ने भी तीन स्तरों पर पंचायतों की बात करी थी कि गांव स्तर पर, ठीक है, ब्लॉक स्तर पर और जिला स्तर पर। ठीक है नहीं, और इसकी इकाई क्या होगी तीनों की, सबकी गांव गांव इकाई होगी। ठीक है, और गांव ग्राम सभा यानी ग्राम सभा ऐसे व्यक्ति जो भारत जो गांव में रहते हैं और 18 साल से ज्यादा की उम्र के हैं, पागल हैं, दिवालिया, पागल दिवालिया विकृत नहीं है, वो सारे लोग वोट डाल सकते हैं। उन सभी से मिलकर ग्राम सभा का निर्माण होता है और वही सबके लिए वोट डालते हैं।
चाहे जिला पंचायत सदस्य हो, चाहे आपका बीडीसी मेंबर हो, चाहे सदस्य हो, सबके लिए यही वोट डालते हैं। तो ये मेन इकाई है गांव, इसमें एक निश्चित रूप से इकाई है, तीन स्तर हैं, ठीक है। बीस लाख से जहां जनसंख्या कम है वहां पे दो स्तर भी हो सकते हैं, आप मध्य स्तर को वहां पे हटा भी सकते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो पंचायती समिति का जो निर्माण होता है वो कहाँ होता है, खंड या ब्लॉक स्तर पर होता है, यानी द्वितीय स्टेज पर होता है, ये आपको अच्छे से पता रहना चाहिए, है ना। और तिहत्तरवें संविधान संशोधन को आप जरूर पढ़ें, ये काफी ज्यादा आवश्यक भी है क्योंकि आपसे प्रश्न यहाँ से बहुत सारे पूछे जाते हैं, ठीक है। निम्न में से किस यात्री ने तुर्की आक्रमण के बाद नालंदा का विस्तृत विवरण दिया है? आपको पता होगा कि नालंदा भारत में एक बहुत ही बेहतरीन विश्वविद्यालय था और देशी विदेशी बहुत सारे लोग यहाँ पे पढ़ने और ज्ञान प्राप्त करने के लिए आते थे। यहाँ पर बहुत बड़ा पुस्तकालय था, यहाँ पर बहुत सारी किताबें थी, हाथों से सारी किताबें लिखी जाती थी और उनको फिर वितरित भी किया जाता था। तो एक तरह से सोचो तो यह भारत का एक इंसाइक्लोपीडिया या इसको हम विकीपीडिया के नाम से भी जान सकते हैं कि विकीपीडिया था पूरे भारत। लेकिन बख्तियार खिलजी ने नालंदा को जला दिया, क्योंकि बाहर के देश तभी किसी देश पर आ, शासन कर सकते हैं जब उस देश के ज्ञान को समाप्त कर दिया जाए, उस वहां से शिक्षा को समाप्त कर दिया जाए, तो फिर उस देश पर आसानी से अधिकार किया जा सकता है। तो सभ्यता और संस्कृति को नष्ट करने के लिए उसने ये काम किया कि नालंदा विश्वविद्यालय को जला दिया था। ये आपको पता होगा, निश्चित रूप से सारे लोगों को पता होगा। तो विस्तृत विवरण किसने दिया है? धर्म स्वामी ने दिया है, ये आपको याद रखना है, ठीक है, अच्छी तरह से याद रखना है क्योंकि तुर्की आक्रमण के बाद नालंदा का विस्तृत विवरण है। उससे पहले तो बहुत सारे लोग यहाँ पे पढ़ने भी आए थे, ह्वेनसांग का नाम सुना होगा, वो भी यहाँ पे नालंदा में पढ़ा था, ठीक है नहीं। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको अच्छे से पता होनी भी चाहिए और जरूरी है ना। छब्बीस वाला प्रश्न है, बिहार कृषि यंत्र सब्सिडी योजना के तहत बिहार सरकार कितनी सब्सिडी प्रदान करेगी? पिचहत्तर प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत, पैंसठ प्रतिशत या उपरोक्त में से एक से अधिक। क्या होगा राइट आंसर? इस राइट आंसर को, ठीक है नहीं। तो कितनी सब्सिडी मिलेगी कृषि यंत्र, यानी अगर आप किसी कृषि यंत्र को खरीदते हैं तो उस पर सब्सिडी मिलती है, तो पिचहत्तर प्रतिशत, अस्सी, पैंसठ या इनमें से कोई नहीं, तो पिचहत्तर प्रतिशत तक याद रखना। ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं, जैसे अभी आपने डिजिट वाले प्रश्न पूछे थे, ऐसे ही अब क्या आया था ना, जो एक प्रश्न आया था उस पर भी ध्यान रखना। तो ऐसे बिहार क्या करता है कि डिजिट वाले प्रश्न जरूर पूछता है, ये आप ध्यान रखना। कुछ डिजिट पर आपको निश्चित रूप से ध्यान रखना है, ठीक है। डिजिट वाले उनकी फितरत है, बीपीएससी का कोई भी पेपर उठा के देखो। मैं सबसे पहले बात कह रहा हूँ कि आपको पता सिलेक्शन की जो, जो सिलेक्शन के लिए आप तैयार हैं, उसके लिए आप बीपीएससी के प्री, जो बीपीएससी का जो सिविल सर्विस का जो प्री वाला पेपर होता है ना, उस पेपर को जरूर देखें, वहां से आपको आइडिया लगेगा कि बीपीएससी का कैसा पेपर। मैं बीपीएससी के भी क्वेश्चन को यहाँ पे आपके डिस्कशन करवाऊंगा। बीपीएससी जैसे जैसे प्रश्न पूछता है, ठीक है, सिविल सर्विस में जो प्रश्न पूछता है वो भी मैं आपको यहाँ पे करवा दूंगा, जिससे कि आपको आइडिया लग जाए कि बीपीएससी पेपर ले रहा है तो किस प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। और अब ये भूल जाओ कि वो सिंपल पूछेगा, वो हो सकता है सिंपल पूछ ले, लेकिन आपको तैयार कर, तैयारी करनी है अप लेवल की, हाई लेवल की, वो तैयारी हम आपको कराएंगे, ठीक है, निश्चित रूप से आपको कराएंगे और आपको निराश नहीं होने देंगे।
अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 27 कि बिहार में मीठी क्रांति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? चीनी उत्पादन, शहद उत्पादन, चॉकलेट उत्पादन या आइसक्रीम उत्पादन। मीठी क्रांति, मीठी क्रांति के बारे में पूछ रहा है ना, स्वीट रेवोल्यूशन इन बिहार, ठीक है, बताओ इससे रिलेटेड है, तो राइट आंसर याद रखना शहद उत्पादन, ठीक है। शहद उत्पादन को क्या कहते हैं? एपीकल्चर के नाम से भी जाना जाता है, मधुमक्खी पालन या शहद उत्पादन, है ना, ये तो आपको पता होगा ना शहद। और एक बात याद रखना कि शहद जितना पुराना है उतना ही अच्छा होता है, शहद सड़ता नहीं है कभी। अब आप बताओ शहद क्यों नहीं सड़ता है? एक प्रश्न अगर आपसे कोई पूछ ले कि शहद क्यों नहीं सड़ता, कितना भी पुराना निकाल लो आप, 100 साल, 1000 साल, 2000 साल पुराना शहद ऐसे कैसे रहता है? क्योंकि शहद अत्यधिक थिकनेस में होता है, इसमें जो भी इसको सड़ाने वाले बैक्टीरिया वायरस इसके अंदर घुसते हैं तो फिर उसमें मर जाते हैं, ठीक है, सर्वाइव नहीं कर पाते, इसलिए शहद खराब नहीं होता है। ये आप निश्चित रूप से पता रखना और याद भी रखना, है ना। 28, किस राज्य सरकार ने अश्वमेघ देवी को राज्य महिला आयोग का अध्यक्ष किया, ठीक है, घोषित किया है? तो ये आपको पता होना चाहिए। उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, उड़ीसा। अब तो आप बता ही दो, अब तो आप बता दोगे ना निश्चित रूप से, तो आप बता दो यहाँ पे क्या आंसर होगा? बिहार इज राइट आंसर, क्योंकि वैसे ही आप बिहार शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हो और अगर ऐसे प्रश्न से कोई क्वेश्चन आएगा तो आप निश्चित रूप से आपके ही राज्य की बात कर रहा है, सीधी बात यह है। निम्नलिखित में से किस राज्य में जी ट्वेंटी सदस्य देशों को समर्पित विशेष कला प्रदर्शनी आयोजित की गई थी? एक और प्रश्न है जिसमें बिहार ऑप्शन में है, उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रदेश। बताओ निम्नलिखित में से किस राज्य में जी ट्वेंटी, जी ट्वेंटी का इस समय पर जो अध्यक्ष था वो कौन था? भारत था। तो जी ट्वेंटी से संबंधित जितने भी बैठकें थी वो भारत में ही हुई थी, है ना, चाहे कलाकारों की हो, चाहे सिनेमा की हो, चाहे कैसी भी हो, सारी मीटिंग यहीं पर हुई थी, है ना। तो वहीं पर आपको ये आंसर बताना है। तो कहाँ पर हुआ था? बिहार। तो इसका भी आंसर सीधे सीधे बिहार ही होगा। और ये है आपका आखिरी प्रश्न, ठीक है। और प्रश्न मैंने केवल 20 मिनट में ही आपको 30 प्रश्न करा दिए हैं। इसी प्रकार से मैं आपको 30 मिनट में 60-60 प्रश्न करने के लिए अगली क्लास को जरूर लेके आऊंगा, ठीक है। और ऐसे ही हम पूरे हफ्ते के प्रश्नों को रिवाइज किया करेंगे जल्दी जल्दी। अगली बार से हम ऐसे ही किया करेंगे कि आपको सोमवार, मंगल, बुध, बृहस्पति और शुक्र, इन 5 दिन में आपको पढ़ाया करूंगा और 5 दिन में जितने भी क्वेश्चन करवाए हैं उनको मैं एक बार सारे प्रश्नों को जल्दी जल्दी रिवीजन करवा दिया करूंगा आपको सैटरडे को। तो सैटरडे को आपको यही क्लास मिल जाया करेगी। आप इसको अच्छे से जरूर देख लें, बार बार जरूर देख लें, ताकि क्योंकि हम जब क्वेश्चन कराते हैं बहुत ज़्यादा एनालिसिस कराते हैं, तो अगर आपको कोई क्वेश्चन जल्दी जल्दी करने हैं तो आपको फिर पूरे के पूरे 7 वो देखनी पड़ेंगी, 5 लेक्चर देखने पड़ेंगे। 5 लेक्चर का निचोड़ मैं आपको छठवें लेक्चर में आपको प्रोवाइड करा दिया करूंगा सब कुछ, ठीक है। तो उस लेक्चर को भी आप अच्छे से देख लिया करें। तो अब ये आपके लिए कुछ ना कुछ नया तो करना ही पड़ेगा ना। बिहार के कितने जिलों को भूमि सम्मान 2023 मिला है? ठीक है, सम्मान 23 मिला है, तो इसमें राइट आंसर 5 जिलों को मिला है। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर आपको 30 प्रश्न करा दिए हैं। अब आपको एक क्लास कैसी लगी ये जरूर बताएं और फिर आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी। 3 बजे का टाइम आप जरूर याद रखो। बिहार में अगर छाना है, बिहार में अगर नौकरी प्राप्त करनी है तो 3 बजे की क्लास को अपने जीवन का एक हिस्सा बना लो। यहाँ पर मैं आपको बहुत कुछ कराने वाला हूँ, ठीक है। चलिए तो बाय बाय, टेक केयर, सब लोग अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।